हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी pensioners और भूतपूर्व सैनिकों के लिए आज की जो बड़ी खबर आ रही है उसके बारे में बात करेंगे, और ये pensioners के लिए किस तरीके से फ़ायदेमंद है इसके बारे में बात करेंगे। लेटेस्ट जो है दोस्तों, pcda की तरफ से नया सर्कुलर निकाला गया है। बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है क्योंकि बार-बार ऑर्डर निकालने के बावजूद जो है pensioners को इश्यूज़ हो रहे हैं, भूतपूर्व सैनिकों को बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। इसी वजह से एक बार फिर से दोस्तों मैं आपको इसकी ऑर्डर की कॉपी भी दिखाता हूँ। इसमें एक बार फिर से जो है इसको जारी किया गया है। हम बात करेंगे इसमें क्या-क्या, अ, नए नियम डाले गए हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों देख सकते हैं सब्जेक्ट है इसका पेंशन स्लिप जो है मंथली बेसिस पे मिलना चाहिए, बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस टाइम पे पेंशन स्लिप में जो है बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि अगर मंथली बेसिस पे दिया जाना ज़रूरी है। और ये जो है अभी सब्जेक्ट है इसमें, और government of India department of pension और पेंशन वेलफेयर ने एक लेटर निकाला है और जिसमें बोला गया है कि issue of pension slip by pension disbursing authorities, चाहे वो बैंक हो चाहे कोई भी, उनको हर महीने देना पड़ेगा। और इसमें साफ-साफ देख सकते हैं कि that a large number of grievances from veterans are regularly being received. हर दिन मे बी आप लोगों को किसी को नहीं आता होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों को जो है ये ग्रीवेंसेस जा रहे हैं टू प्रोवाइड क्लैरिफिकेशन कि कितना अमाउंट ऑफ पेंशन मिला, फैमिली पेंशन जो है बैंक में क्रेडिट हुआ, उसका क्या जो है ब्रेकडाउन है, as they are not being apprised by the banks on information, जिसमें कि आपका टैक्स कितना डिडक्ट हुआ, कितना आपको फैमिली पेंशन मिला, कितना आपका इस महीने डीयरनेस रिलीफ है, कितना एरियर मिला, ये सब के सब जो है जो भी pensioners हैं, भूतपूर्व सैनिक हैं, उनको जो है मंथली बेसिस पे प्रोवाइड होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि उनके बैंक में क्या आ रहा है, अगर वो पेंशन स्लिप से मैच कर जाएं तो एटलीस्ट जो है उनको पता रहेगा कि उनका पेंशन ठीक आ रहा है। उनको हमेशा ये लगता है कि जो पेंशन क्रेडिट हो रहा है वो ठीक हो रहा है कि नहीं। तो इसीलिए दोस्तों जो पेंशन स्लिप है बहुत बड़ा क्रिटिकल रोल है, और इसीलिए जो है इस टाइम पे pcda जो है इस पे सबसे ज़्यादा फोकस है कि जो भी पेंशन डिस्पर्सिंग अथॉरिटीज़ हैं वो टाइमली जो है पेंशन में जो है पेंशन स्लिप दें, पेंशन स्लिप में पूरा का पूरा डिस्ट्रीब्यूशन हो, ब्रेकडाउन हो कि कितनी पेंशन, कितनी फैमिली पेंशन, कितना डीए, कितना एरियर, ये सब जो है उस मंथ की, अ, पेंशन में इंक्लूड है।
तो दोस्तों देख सकते हैं ये आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी pensioners और भूतपूर्व सैनिकों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.